हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का मेरे चैनल crackover में स्वागत है। आज इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आपको अपनी गाड़ी में जो गियर ऑयल है, जिसको हम लोग transmission fluid भी बोलते हैं, उसको आप किस तरीके से चेंज कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, मैं आपको सबसे पहले बताना चाहूँगा कि आपको अपनी गाड़ी में जो गियर ऑयल है उसको कब चेंज करना चाहिए और कौन सा गियर ऑयल आपको आपकी गाड़ी के लिए बेस्ट रहता है। तो फ्रेंड्स देखिए, अगर आपकी गाड़ी बीस हज़ार से लेके तीस हज़ार किलोमीटर चल चुकी है, ठीक है, मान लीजिए अगर आप गाड़ी को पच्चीस हज़ार किलोमीटर से लेके तीस हज़ार किलोमीटर तक चला देते हैं, उसके बाद आपको गियर ऑयल को एक बार चेंज कर देना चाहिए। उससे ज़्यादा गियर ऑयल चलाने से गाड़ी का जो transmission fluid है वो ख़राब हो जाता है। और एक चीज़, जो गियर ऑयल होता है उसमें जो आपका पहले से आपका जो ड्रेन बोल्ट होता है उसमें एक मैग्नेट लगा हुआ रहता है। वो जो मैग्नेट है वो जितना आपका जो गियर है वो घिसता है, जो ग्राइंड हुआ है वो आके चिपक जाता है। जितना कैपेसिटी होता है उतना वो कलेक्ट करने के बाद में उससे ज़्यादा वो ग्रेन्स को, जो मेटल का ग्रेन्स है जो, जो आपकी गाड़ी गियर चलने की वजह से वो घिसता है, तो उससे ज़्यादा वो कलेक्ट नहीं कर पाता है। तो मैक्स टू मैक्स आपका तीस हज़ार किलोमीटर में वो जो मैग्नेट होता है ना, उसका कैपेसिटी ख़त्म हो जाता है और उसमें ग्रेन्स कलेक्ट करने के लिए। तो आपको मैक्स टू मैक्स अपनी गाड़ी में तीस हज़ार किलोमीटर में गियर ऑयल को बदल देना चाहिए। ज़्यादा अच्छा है कि आप उसको पच्चीस हज़ार किलोमीटर पे बदले। और आपकी, आपकी गाड़ी के लिए मैं आपको बताता हूँ कि देखिए, जो transmission fluid होता है वो सबसे बेस्ट होता है एट्टी डब्ल्यू नाइन्टी या नाइन्टी डब्ल्यू। देखिए, इसमें दो तीन ग्रेड आता है, मैं आपको बता देता हूँ। आप इसमें एट्टी डब्ल्यू नाइन्टी यूज़ कर सकते हैं या सिर्फ नाइन्टी डब्ल्यू यूज़ कर सकते हैं। यही दो आपको transmission fluid यूज़ करना है और बेस्ट, बेस्ट क्वालिटी का आप उसको यूज़ करिए। मैं वैसे फ़िलहाल अभी अपनी गाड़ी में जो कैस्ट्रॉल का है मैं उसका यूज़ करने वाला हूँ एट्टी डब्ल्यू नाइन्टी। और एक चीज़ मैं आपको एक बार बता देता हूँ कि बहुत सारे सब्सक्राइबर, अ, लोगों को ये प्रॉब्लम आ रहा था कि जो गियर स्लिप करने का और ये उनका गियर सही से लगता नहीं था, तो उनको मैं एक बार रिकमेंड करूँगा कि आप अपना गियर ऑयल बिल्कुल चेंज करा के देखिए। और एक बात, आपको गियर ऑयल चेंज करने के समय में कभी भी अपनी गाड़ी में गियर ऑयल फ्लश नहीं करना है, ठीक है। जैसे हम लोग इंजन ऑयल फ्लश करते हैं उस तरीके से आपको गियर ऑयल कभी भी फ्लश नहीं करना, चाहे कोई भी फ्लूइड रहे चाहे डीजल रहे, आपको उस तरीके से गियर, जो गियर बॉक्स है उसको फ्लश नहीं करना है। अगर आप गियर बॉक्स को फ्लश कर देते हैं एक बार में तो उसके बाद क्या होता है कि जो ग्रेन्स है वो तरीके से रह नहीं पाता और आपका गियर उससे ज़्यादा स्लिप करेगा। तो फ्रेंड्स, अब मैं आपको बताता हूँ कि आपको किस तरीके से अपनी गाड़ी में गियर ऑयल चेंज करना है। तो आपको सबसे पहले जैसा कि देख सकते हैं, मैंने जो आपका लेफ्ट साइड का व्हील है उसको मैंने उतार दिया है। आपको अपनी गाड़ी को जैक पे खड़ा करना है, आपको लेफ्ट साइड का व्हील निकालना है। उसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ कौन सा ड्रेन बोल्ट है और कहाँ से हम लोग इसमें गियर ऑयल फिल करेंगे। तो फ्रेंड, जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पे एक बोल्ट लगा हुआ है, देख सकते हैं ये वाला बोल्ट, ये सोलह नंबर का बोल्ट है, ये आपका ड्रेन बोल्ट है, ठीक है। यहाँ से आपको गियर ऑयल निकालना है। और आप यहाँ देख सकते हैं ये, ये आपका यहाँ पे भी सोलह नंबर का ये बोल्ट है, यहाँ से इसको हम खोलेंगे और यहीं से आपको गियर ऑयल डालना है। तो फ्रेंड्स, अभी मैं ये जो ड्रेन बोल्ट है इसको खोलने वाला हूँ और देखिए यहाँ से जो गियर ऑयल है वो पूरा बाहर आ जाएगा।
तो फ्रेंड्स मैं आपको एक चीज़ दिखा देता हूँ, पहले सारा गियर ऑयल निकल जाए उसके पहले। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं इसमें कितना मेटल का ग्राइंडिंग चिपका हुआ है इस मैग्नेट में, आप देख सकते हैं, ये देखिए। और गाड़ी लगभग अट्ठाईस हज़ार किलोमीटर चली है फर्स्ट बार गियर ऑयल चेंज होने के बाद में। और इसमें देख सकते हैं कितना ग्राइंडिंग जमा हो गया है। तो इसलिए मैं आपको बोला कि जो गियर ऑयल है उसको मैक्स टू मैक्स आपको तीस हज़ार किलोमीटर पे चेंज कर देना चाहिए। और ये जो मैग्नेट है इससे ज़्यादा और ये कलेक्ट नहीं कर सकता था। और अभी मैं आपको बताऊंगा कि आपको अपनी गाड़ी में कितना गियर ऑयल डालना है। तो फ्रेंड्स सारा गियर ऑयल एक बार ड्रेन हो जाए उसके बाद ये जो ड्रेन बोल्ट है आप इसको अच्छे तरीके से क्लीन कर लीजिए, एकदम अच्छे तरीके से। और इसका वाशर भी अच्छे तरीके से क्लीन कर लीजिए। अगर आपको नया वाशर मिलता है तो नया वाशर डाल दीजिए, अगर ये वाशर ख़राब हो गया तो। और उसके बाद आपको ये जो ड्रेन बोल्ट है यहाँ पे टाइट कर देना है, जहाँ से आपने खोला था वहीं पे इसको टाइट कर देना आपको। जो ड्रेन बोल्ट है उसको आपको एकदम बिल्कुल अच्छे तरीके से टाइट करना है। उसके बाद ये जो आपको बोल्ट दिख रहा है, देख सकते हैं ये वाला, आपको इसको खोल लेना है। इसमें भी आपका सोलह नंबर का ही रेंच लगेगा। और ये जो ड्रेन बोल्ट है इसमें कोई मैग्नेट वैग्नेट नहीं रहता है, इसको आपको खोल लेना है। उसके बाद मैं आपको बताता हूँ कि आपको इसमें किस तरीके से जो जो गियर ऑयल है उसको डालना और कितना गियर ऑयल टाटा इंडिगो के लिए परफेक्ट रहता है। तो फ्रेंड देख सकते हैं मैं इस फनल का यूज़ करने वाला हूँ, मैंने इसे घर पे ही बनाया है, आप भी इसे बना सकते हैं। एक बॉटल से आपको नीचे से एक पाइप कनेक्ट कर देना है, इतना पतला पाइप, जो कि आपका ये जो ये जो आपका नट है जहाँ से हम लोग इन जो गियर ऑयल डालेंगे इसका ही साइज का होना चाहिए, ठीक है। इससे ज़्यादा मोटा रहेगा तो फिर वहाँ फिट नहीं होगा। तो ये जो पॉइंट है इसे मैं बताता हूँ कहाँ लगाना है। और इसे हम ऊपर से डालेंगे, जहाँ एयर फिल्टर है उसके ऊपर से डालेंगे, और यहाँ से हम जो गियर ऑयल है यहाँ से डालेंगे और यहाँ से ये गियर बॉक्स में अंदर चला जाएगा। तो मैं आपको दिखाता हूँ इस एंड को आपको कहाँ कनेक्ट करना है। पहले मैं ये जो पूरा जो फनल है मैं इसको ऊपर से डालता हूँ, फिर मैं आपको दिखाता हूँ कि इसको कहाँ से अंदर डालना है।
तो फ्रेंड्स यहाँ पे आपको ये पाइप हल्का सा घुमा घुमा के टाइट कर लेना है, जिससे कि वो पाइप बाहर ना आए और आपको ऊपर से जो गियर ऑयल है उसको डालना है। अब मैं आपको बताता हूँ कि इंडिगो का जो गियर ऑयल का साइज़ है ना, वो 3.3 लीटर का है, ठीक है। लेकिन इसमें देखिए तीन लीटर डालना चाहिए। तीन लीटर से अगर आप कम डालते हैं तो आपका जो जो जितना सारा गियर है ना, सब में परफेक्ट तरीके से लुब्रिकेशन नहीं हो पाएगा और गियर ज़्यादा घिसेगा और जो गियर का जो लाइफ होता है वो काफ़ी कम हो जाएगा। इसलिए कम से कम तीन लीटर तो आप डालिए। मैंने बहुत सारा यूट्यूब पे मैंने वीडियो देखा जिसमें सब लोग बोलते हैं कि टाटा इंडिगो पे ढाई लीटर जाता है, ढाई लीटर जाता है, लेकिन देखिए जो इसका साइज़ है वो थ्री पॉइंट थ्री लीटर का है, मतलब तीन लीटर तीन सौ एम एल का। तो आप तीन सौ एम एल कम डालेंगे तो कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि गियर ऑयल थोड़ा महंगा होता है तो उस पर आपको हाफ लीटर का बॉटल नहीं मिलेगा। तीन लीटर आप बॉटल लीजिए और एक एक लीटर करके वहाँ से आपको जो गियर ऑयल है उसको डाल देना है। तो मैं अभी ऊपर से गियर ऑयल डालता हूँ और मैं आपको दिखाता हूँ मैं कौन सा गियर ऑयल यूज़ कर रहा हूँ। तो फ्रेंड जैसा कि देख सकते हैं, मैं कैस्ट्रॉल का ट्रांसमिशन मैनुअल जो है, मतलब जो मैनुअल ट्रांस ट्रांसमिशन का है, ये ट्रांसमैक्स मैनुअल करके इसका आता है। और ये देखिए इसका ग्रेड क्या है, एट्टी डब्ल्यू नाइन्टी, ठीक है। और ये प्लस वर्जन का, ये थोड़ा ज़्यादा पर जो इसका प्रोटेक्शन है वो थोड़ा ज़्यादा रहता है। और ये आप तीस हज़ार किलोमीटर तक भी चलाएंगे तो ये जो गियर ऑयल है ये ख़राब नहीं रहता। बाकी जो दूसरा है आप कैस्ट्रॉल में ही नाइन्टी डब्ल्यू ले सकते हो, उसमें सिर्फ ये नाइन्टी लिखा रहेगा, जो है आपका यहाँ एट्टी डब्ल्यू नहीं लिखा रहेगा, उसमें सिर्फ नाइन्टी डब्ल्यू लिखा रहेगा। तो वो गियर ऑयल भी परफेक्ट रहता है। लेकिन देखिए ये जो एट्टी डब्ल्यू नाइन्टी है थोड़ा सा पतला होता है, तो मैं इसको इस बार डाल रहा हूँ क्योंकि जो गियर ऑयल है वो मेरी गाड़ी में काफ़ी लंबे टाइम टाइम से चेंज नहीं हुआ था, तो मैं आज उसको चेंज कर दिया गियर ऑयल। और मैं यही गियर ऑयल ऊपर से डालने वाला हूँ एक एक करके। मैंने तीन बॉटल्स परचेज़ किया है, तो मैं ऊपर से करके एक एक डालता हूँ। और एक चीज़ मैं आपको दिखाता हूँ, जब आप इसका सील खोलेंगे तो आपको यहाँ देख सकते हैं कैस्ट्रॉल का लेबल मिलेगा। देख सकते हैं यहाँ पे आपको कैस्ट्रॉल का लेबल मिलेगा, यहाँ पे कैस्ट्रॉल लिखा हुआ है। और ये जो गियर ऑयल होता है इसमें इसी तरह का लेबल रहता है। अगर ये लेबल नहीं, यहाँ पे प्रिंट नहीं है, तो आप समझिए कि आपका जो गियर ऑयल है वो डुप्लीकेट है कैस्ट्रॉल का। तो आप जो जेन्युइन गियर ऑयल है उसी को परचेज़ करिए। और फ्रेंड्स मैं आपको इसका एमआरपी दिखा देता हूँ कितना है, आप देख सकते हैं ये तीन सौ दो रुपये का है। मुझे ये लगभग टू हंड्रेड नाइन्टी फाइव रुपीज़ पड़ा पर लीटर का, क्योंकि मैंने तीन लीटर परचेज़ किया था। और ये कैस्ट्रॉल वाले में उतना ज़्यादा डिस्काउंट कंपनी नहीं देती है, तो ये थोड़ा सा महंगा है आपका गियर ऑयल। और इंडिगो में तीन लीटर गियर ऑयल आपको डालना चाहिए, उससे कम आप आपको नहीं डालना है।
तो फ्रेंड्स इसी तरह आपको तीन लीटर जो गियर ऑयल है उसको डाल देना है धीरे धीरे करके। और उसके बाद फिर आप जो नीचे का जो बोल्ट है उसको 16 नंबर के रेंज से अच्छे तरीके से टाइट कर दीजिए। फिर आपकी गाड़ी बिल्कुल सही है अगले तीस हज़ार किलोमीटर तक।
और एक बात ये ये आप लोगों के लिए मैंने एक नया फेसबुक पे पेज क्रिएट किया है, तो उस पेज को आप जाके लाइक करिए, तो मैं उसमें हमेशा लेटेस्ट अपडेट डालता रहूँगा और उसका लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे दे दिया है। तो फ्रेंड्स अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को शेयर करिए। Thank you once again for watching my video. जय हिंद, जय भारत।